Hi guys welcome to my channel once again. So friends आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव ऐसे 5G smartphone के बारे में जो कि आपको इंडियन मार्केट में लगभग पच्चीस हज़ार रुपये से भी कम कीमत में देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आपका भी बजट लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास है और आप एक 5G smartphone खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक। और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर पांच पर आता है आईकू कंपनी का iQOO Z six pro smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन काफी बढ़िया स्मार्टफोन है। दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.44 इंच की full HD AMOLED display provide कराई है जो कि 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है। उसके अंदर आपको 1300 नीट्स पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। इसके अंदर आपको AMOLED display देखने को मिलती है और इसके साथ ही स्मार्टफोन के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलते हैं जिसमें आपको चौसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने कैमरा सेंसर भी बढ़िया प्रोवाइड कराए हैं। इसके अंदर आपको प्राइमरी कैमरा सेंसर भी बढ़िया मिलता है और इसके अंदर आपको सेल्फी कैमरा भी बढ़िया मिल जाता है जिससे आप इस स्मार्टफोन से बढ़िया पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर पाएंगे। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का चिपसेट प्रोवाइड कराया है जो कि स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा 5G चिपसेट है। यह सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों प्रोसेसर के मामले में यह स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इसके अंदर आपको बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जिससे आप इस स्मार्टफोन के अंदर गेमिंग आदि को अच्छे से एक्सेस कर पाएंगे। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने छियासठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली सैंतालीस सौ एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने बैटरी भी पावरफुल प्रोवाइड कराई है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी अच्छा देखने को मिल जाता है। और दोस्तों अगर स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग पच्चीस हजार रुपए में अमेज़न के ऊपर देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर चार पर आता है पोको कंपनी का पोको एक्स फाइव प्रो स्मार्टफोन जो कि दोस्तों पोको कंपनी का एक लेटेस्ट स्मार्टफोन है। दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने six point six seven inch की full H D punch hole notch display provide कराई है और ये स्मार्टफोन फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है और इसके अंदर आपको एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन भी बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको कंपनी ने फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक पैनल पर आपको कंपनी ने एक सौ आठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में स्मार्टफोन भी बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको कंपनी ने काफी अच्छे कैमरा सेंसर प्रोवाइड कराए हैं, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको प्राइमरी कैमरा सेंसर एक सौ आठ मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। इस स्मार्टफोन से भी आप बढ़िया पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर पाएंगे। और दोस्तों अगर इसके प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको iQOO Z six pro smartphone की तरह ही स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का पावरफुल प्रोसेसर प्रोवाइड कराया है जो, जो कि आपको बढ़िया गेमिंग एक्सपीरियंस देने वाला है। तो दोस्तों प्रोसेसर के मामले में यह स्मार्टफोन काफी अच्छा होने वाला है।
बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने सड़सठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी बढ़िया देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको बैटरी भी पाँच हज़ार एम एच की देखने को मिल जाती है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफी बढ़िया पावर बैकअप देने वाला है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का सिक्स जीबी रैम वाला वेरिएंट अभी आपको flipkart के ऊपर लगभग तेईस हजार रुपये में देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर तीन पर आता है रेडमी कंपनी का Redmi Note 12 Pro smartphone, जो कि दोस्तों रेडमी कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन है। इसके अंदर भी आपको कंपनी ने ज्यादातर features Poco X5 Pro smartphone के जैसे ही प्रोवाइड कराए हैं। दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में भी आपको 6.67 इंच की फुल एच डी AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो कि एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको कंपनी ने फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है और यह स्मार्टफोन भी फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है। अगर दोस्तों स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको कंपनी ने 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों कैमरा सेंसर के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको कंपनी ने सोनी के I M X seven six six वाला 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्रोवाइड कराया है, जो कि ओ I S के सपोर्ट के साथ आता है। तो दोस्तों पिक्चर्स क्वालिटी के मामले में स्मार्टफोन काफी अच्छा होने वाला है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने मीडियाटेक डायमेंसिटी एक हज़ार अस्सी का पावरफुल 5G चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि आपको काफी बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। तो दोस्तों चिपसेट के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का एक लेटेस्ट 5G चिपसेट देखने को मिल जाता है। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर भी आपको कंपनी ने सड़सठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों बैटरी और फास्ट चार्जर के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने काफी अच्छे फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। अगर आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का सिक्स जीबी रैम वाला वेरिएंट आपको अभी flipkart के ऊपर लगभग पच्चीस हजार रुपए में मिल जाता है। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर दो पर आता है आईकू कंपनी का iQOO Neo six five G smart. दोस्तों ये स्मार्टफोन काफी बढ़िया और अच्छा पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन है, क्योंकि दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको काफी बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.62 इंच की full H D E four AMOLED display provide कराई है, जो कि एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन और भी ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको ई फोर AMOLED display देखने को मिलती है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको बढ़िया पिक्सल्स वगैरह नजर आने वाले हैं। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने चौसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों कैमरा सेंसर के मामले में भी ये स्मार्टफोन बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको चौसठ मेगापिक्सल का main primary camera sensor provide कराया है, जिससे आप फोर के वीडियो को भी शूट कर सकते हैं और इसके अंदर आपको सेल्फी कैमरा भी बढ़िया मिल जाता है।
अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने स्नैपड्रैगन 870 का 5G चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा पावरफुल चिपसेट है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको जबरदस्त गेमिंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। इस स्मार्टफोन से आप पबजी वगैरह जैसी गेमों को अच्छी से एक्सेस कर पाएंगे। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 80 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली सैंतालीस सौ एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बैटरी भी बढ़िया मिल जाती है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर 80 वाट का देखने को मिल जाता है, जिससे आपका स्मार्टफोन बहुत ही फास्ट चार्ज होने वाला है। अगर आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का 8gb ram वाला शुरुआती वेरिएंट आपको अभी अमेज़न के ऊपर लगभग पच्चीस हजार रुपये में मिलता है। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर एक पर आता है रियलमी कंपनी का Realme 10 Pro Plus smartphone। तो दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको कंपनी ने 6.7 इंच की full HD curve display provide कराई है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको पच्चीस हजार रुपए से कम कीमत में भी कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको कंपनी ने 108 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों कैमरा सेंसर के मामले में यह स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिल जाता है, जिससे आप बढ़िया पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर पाएंगे। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको कंपनी ने Redmi Note 12 Pro smartphone की तरह ही MediaTek Dimensity 1080 का पावरफुल 5G चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि आपको काफी बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने सड़सठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हजार एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको पाँच हजार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और फास्ट चार्जर भी बढ़िया देखने को मिल जाता है, जिससे आपको यह स्मार्टफोन काफी अच्छा पावर बैकअप देने वाला है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का 6gb ram वाला शुरुआती वेरिएंट आपको अभी flipkart के ऊपर लगभग पच्चीस हजार रुपये में मिल जाता है। तो दोस्तों ये थे टॉप 5 ऐसे 5G स्मार्टफोन जो कि आपको पच्चीस हजार रुपये से कम कीमत में देखने को मिलते हैं और इनके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज्यादा पसंद आया हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।